Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे Psychology को लेकर के, ठीक है। आप में से बहुत सारे विद्यार्थी जो बीएड कर रहे हैं या जो टेट सीटेट वाले भी हैं, उनके लिए ये एक कॉमन टॉपिक है बीएड से लेकर के अपर लेवल तक, ठीक है, कि मनोविज्ञान क्या है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई। कोई कहता है मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, कोई कहता है मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान है, कोई कहता है मनोविज्ञान मस्तिष्क का विज्ञान है। आखिर मनोविज्ञान है क्या? चेतना का विज्ञान है, मस्तिष्क का विज्ञान है, व्यवहार का विज्ञान है। आखिर इसको हम एक सटीक नाम कैसे दें? शिक्षा मनोविज्ञान का क्या अर्थ होता है? शिक्षा और मनोविज्ञान में संबंध क्या होता है? इसके उद्देश्य क्या होते हैं? शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र क्या होता है? इस तरीके से इस पूरे टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। ये पहला टॉपिक होगा। दूसरा टॉपिक बाल विकास होगा। फिर इसके बाद शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, फिर उसके बाद हम लोग जीन पियाजे, वाइगोत्स्की, इन सबको डिस्कस करते चलेंगे। तो ये पूरी सीरीज़ आपकी चलेगी और यदि आप इस पूरी सीरीज को देखना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आपका पहला टॉपिक रहेगा। यदि आप बीएड के छात्र हैं तो आपके पास सब्जेक्ट होगा शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य, चाहे आप कानपुर यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हो या लखनऊ से कर रहे हो या अदर यूनिवर्सिटी से, ये कॉमन, ये कॉमन सब्जेक्ट होता है। Psychological perspective of education, आइए इसको समझते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मनोविज्ञान का अर्थ होता क्या है, meaning of psychology. Dear friend, आपको बताते चलें कि शताब्दियों पूर्व, बहुत पहले की बात है, तो मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में माना जाता था कि जो मनोविज्ञान है ये दर्शन शास्त्र की ही एक ब्रांच है, ये उसी की एक शाखा है। मनोविज्ञान शब्द अंग्रेजी का शब्द Psychology का हिंदी रूपांतरण है, यानी कि इंग्लिश में इसको Psychology कहते हैं, जिसकी उत्पत्ति गैरेट की अगर हम बात माने, गैरेट के अनुसार यूनानी यानी कि ग्रीक एंड लैटिन भाषा के दो शब्दों साइकी प्लस लोगोस से मिलकर के हुई है। जो Psychology शब्द है इसकी उत्पत्ति किससे मिलकर के हुई है? साइकी प्लस लोगोस से मिलकर के हुई है। अब इसमें लोगोस का अर्थ होता है विचार करना, अध्ययन करना आदि, तथा साइकी का अर्थ क्या होता है? साइकी का अर्थ होता है भिन्न भिन्न समयों पर भिन्न भिन्न रूप, यानी कि अलग अलग समय पर अलग अलग रूप इसका लिया गया है, अलग अलग अर्थ को जाना गया है। जैसे इसको आत्मा भी कहते हैं, मन भी कहते हैं, कि साइकी का अर्थ आत्मा भी लिया गया है और मन भी लिया गया है। तो अलग अलग समय पर अलग अलग तरीके से इसका अर्थ प्रयोग किया गया है। ओके, इतनी बात क्लियर है। अब अगर आगे हम बात करें तो साइकी का मतलब होता है आत्मा, लोगोस का अर्थ होता है अध्ययन। इस तरीके से जब साइकी प्लस लोगोस मिलकर के Psychology बनेगा तो क्या हो जाएगा? आत्मा का अध्ययन। क्या बनेगा? आत्मा का अध्ययन। Psychology बराबर आत्मा का विज्ञान या फिर आत्मा का अध्ययन, ये शब्द निकल करके आता है। मनोविज्ञान जो शब्द है ये रुडोल्फ गोल कॉय ने 1590 में दिया था। किसने? रुडोल्फ गोलकॉय ने 1590 में दिया था। कौन सा शब्द? मनोविज्ञान शब्द। फिर हुआ क्या कि 16वीं शताब्दी में अरस्तु के प्रयासों से, अरस्तु ने थोड़ा एफर्ट किए तो मनोविज्ञान दर्शन शास्त्र से अलग हुआ। ठीक है, पहले क्या था, शताब्दियों पूर्व क्या था कि मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र की एक शाखा के रूप में माना जाता था कि यह दर्शन शास्त्र की एक शाखा है। लेकिन फिर धीरे धीरे इसको अरस्तु ने एफर्ट किया, अरस्तु ने हाथ पैर मारे तो मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र से अलग कर लिया। इसलिए अरस्तु को मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है। बहुत बहुत छोटी छोटी चीजें बहुत डीप है, आप इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिए। आगे बात करेंगे मनोविज्ञान की उत्पत्ति कैसे हुई। देखिए, सोलहवीं शताब्दी में आत्मा शब्द को आधार मान करके सबसे पहले प्लूटो, प्लेटो, अरस्तु, डेकार्टे के द्वारा मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान माना गया। बात कब की है? सोलहवीं शताब्दी में, जिसमें इन लोगों ने क्या किया, आत्मा को आधार माना और इसको आत्मा का विज्ञान कह दिया कि जो मनोविज्ञान है वो आत्मा का ही विज्ञान है। ओके, फिर आत्मा शब्द की स्पष्ट व्याख्या न होने के कारण कि आखिर आत्मा है क्या, आ, आत्मा है कहाँ, तो इस पर जब इसकी जब पूरी स्पष्ट व्याख्या नहीं हो पाई, पूरी तरीके से इसको डिफाइन नहीं किया जा सका, तब फिर सोलहवीं शताब्दी के अंत में ये परिभाषा अमान्य हो गई। ये कहा कि आत्मा, जब आत्मा शब्द को ही हम पूरी तरीके से क्लैरिफाई नहीं कर पा रहे हैं तो हम इसको आत्मा का विज्ञान, तो हम आत्मा शब्द को बेस कैसे मान सकते हैं, इसको आधार कैसे मान सकते हैं। तो इस तरीके से जब यही शब्द पूरा क्लियर नहीं है तो इसको आधार कैसे मान सकते हैं, ये मान करके इसको आत्मा का विज्ञान जो परिभाषा दी गई उसको काट दिया गया, उसको हटा दिया गया, उसको अमान्य कर दिया गया। आत्मा का अध्ययन मनोवैज्ञानिक ढंग से कर पाना पॉसिबल नहीं था, इसलिए ये परिभाषा अमान्य हो गई कि हम इसको आत्मा का विज्ञान नहीं कह सकते। फिर हुआ यूं कि इटली के मनोवैज्ञानिक पॉम्पोलॉजी और उनके सहयोगी थॉसर्ड रीड ने सत्रहवीं शताब्दी में मन के विज्ञान के रूप में परिभाषित किया कि देखो ऐसा है, ये मन का विज्ञान है। किसने? पॉम्पोलॉजी और उनके सहयोगी थॉसर्ड रीड ने सत्रहवीं शताब्दी में क्या कह दिया कि ये मन का विज्ञान है। फिर हुआ यूं कि 19वीं शताब्दी में William Wundt, William James, James Lee, Titchener आदि ने मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान माना। ठीक है, फिर आगे बात बढ़ी, 19वीं शताब्दी में जब पहुंचे तो इन्होंने क्या कहा कि ये चेतना का विज्ञान है। क्या है ये? चेतना का विज्ञान है। ना तो ये आत्मा का विज्ञान है, ना ये मन का विज्ञान है, ये चेतना का विज्ञान है। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। फिर बीसवीं शताब्दी जब आई तो इसके प्रारंभ में मनोविज्ञान को व्यवहार के विज्ञान के रूप में स्वीकार किया जाने लगा। इन्होंने चेतना का विज्ञान को हटा करके अपना व्यवहार के विज्ञान के रूप में एक्सेप्ट किया। तब जो है J B Watson, Woodworth, Skinner, McDougall आदि ने मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना है। ठीक है, तो व्यवहारवाद के संदर्भ में जेबी वॉटसन ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया, इसलिए इन्हें व्यवहारवाद का जनक भी कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने व्यवहार, व्यवहारवाद के रूप में, व्यवहार के रूप में उसको एक्सेप्ट किया है मनोविज्ञान को। किसने? जेबी वॉटसन ने। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम देखिए पहले क्या था, सोलहवीं शताब्दी में इसको आत्मा का विज्ञान माना गया कि मनोविज्ञान जो है आत्मा का विज्ञान है। सत्रहवीं शताब्दी में और फिर सोलहवीं शताब्दी के अंत में क्या हुआ, जब आत्मा शब्द क्लियर नहीं हुआ तो उसको हटा दिया गया, परिभाषा मान्य नहीं हो पाई। सत्रहवीं शताब्दी में फिर इसको मन का विज्ञान माना गया। फिर जब उन्नीसवीं शताब्दी आई तो वहां पे इसको चेतना का विज्ञान कहा जाने लगा, और जब बीसवीं शताब्दी आई तो जेबी वॉटसन के एफर्ट से इसको व्यवहार का विज्ञान माना गया कि ये व्यवहार का विज्ञान है। इसीलिए जेबी वॉटसन को व्यवहारवाद का जनक भी माना जाता है। अब आप ध्यान रखिएगा, आत्मा का विज्ञान कहने वाले अरस्तु, प्लेटो, डेकार्टे थे, मस्तिष्क का विज्ञान कहने वाले पोम्पोलॉजी थे, चेतना का विज्ञान कहने वाले विलियम वुंट, जेम्स और टिचनर हैं, व्यवहार का विज्ञान वॉटसन ने कहा। तो जेबी वॉटसन जो हैं इन्होंने व्यवहार का विज्ञान माना है मनोविज्ञान को। इतनी बात क्लियर है, बहुत अच्छा। आगे बढ़ेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान की बात करेंगे। यदि आप बीएड कर रहे हैं, आप कानपुर यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, आप लखनऊ के छात्र हैं, आप प्रयागराज के छात्र हैं, आपका बीएड फर्स्ट सेमेस्टर है, तो उसके लिए आप नोट्स के लिए आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, आपको कंप्लीट नोट्स दिए जाते हैं आपके चारों पेपर के। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ से हम समझेंगे शिक्षा मनोविज्ञान क्या है। देखिए, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की एक महत्वपूर्ण शाखा है। यह दो शब्दों से मिलकर बना है, एक तो शिक्षा है, दूसरा मनोविज्ञान, जिसका अर्थ होता है शिक्षा की प्रक्रिया से संबंधित, एजुकेशन के प्रोसेस से संबंधित व्यवहारों का अध्ययन करने वाला विज्ञान। यानी कि शिक्षा की प्रक्रिया से संबंधित जो भी व्यवहार किए जाते हैं उसका अध्ययन करने वाला विज्ञान क्या कहलाता है? शिक्षा मनोविज्ञान कहलाता है। दूसरे शब्दों में अगर हम बात करें तो शिक्षा मनोविज्ञान ऐसा विज्ञान है जो शिक्षा की प्रक्रिया में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। क्रो एंड क्रो कहते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान एक व्यक्ति के जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन और व्याख्या करता है कि किस तरीके से एक व्यक्ति जन्म से लेकर के वृद्धावस्था तक उसकी लर्निंग चलती रहती है, उसका एक्सप्लेन करने का काम शिक्षा मनोविज्ञान करता है। अगर कॉल्सनिक की बात करें तो कॉल्सनिक के अनुसार ये कहा गया है, मनोविज्ञान के सिद्धांतों और परिणामों का शिक्षा के क्षेत्र में अनुप्रयोग शिक्षा मनोविज्ञान है। स्किनर की अगर बात माने तो ये कहते हैं कि मनोविज्ञान के अध्ययन और अध्ययन से संबंध रखने वाली जो शाखा है वही शिक्षा मनोविज्ञान है। तो यदि आपका बीएड है तो आप इसमें से दो परिभाषाएं जो आपको अच्छी लगे वो आप पढ़ करके याद रखिएगा, काम आएगी आपके एग्जाम में। शिक्षा मनोविज्ञान में संबंध क्या है, अक्सर बीएड में पूछ लेता है कि शिक्षा मनोविज्ञान में क्या संबंध है। देखिए, शिक्षा एक ऐसी प्रणाली है जिसके माध्यम से व्यक्ति के व्यवहार में वांछित परिवर्तन किए जाते हैं। भाई, शिक्षा के माध्यम से व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन आता है। आप ऐसे समझो, एक व्यक्ति शिक्षित है, एक पढ़ा लिखा व्यक्ति है और एक अशिक्षित व्यक्ति है। दोनों के व्यवहार में, दोनों के क्रियाकलाप में, दोनों के आ, उस आ, काम करने के ढंग में बहुत अंतर होता है। ठीक है, तो उनके व्यवहार में परिवर्तन आता है किसके माध्यम से? शिक्षा के माध्यम से। एक व्यक्ति अशिक्षित है, जब उसको शिक्षा प्राप्त हो जाती है, जब वो शिक्षित हो जाता है तो उसके व्यवहार में, उसके काम करने के ढंग में भी बहुत परिवर्तन देखने को मिलता है। मनोविज्ञान के विषय में हम कह सकते हैं, मनोविज्ञान ज्ञान की एक ऐसी शाखा है जो मानवीय व्यवहार का अध्ययन करने में सहायक है, मानव के व्यवहार का अध्ययन करने में सहायक है कि किस तरीके से मानव व्यवहार करता है, जिस तरीके से उसमें धीरे धीरे चेंजेज आते हैं, बदलाव आते हैं, उसकी उम्र बढ़ती है, उसके व्यवहार में परिवर्तन आता चला जाता है, किस तरीके से उसमें जब लर्निंग होती चली जाती है तब उसके उसमें कुछ चेंजेस दिखाई देते हैं, परिवर्तन दिखाई देते हैं, ये परिवर्तन किस तरीके से होते हैं और क्या मेंटल ही होते हैं या फिजिकली भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें। मनोविज्ञान के अंतर्गत मानव के व्यवहार से संबंधित जिन सिद्धांतों का प्रतिपादन किया जाता है उन सिद्धांतों के बेस पे ही शिक्षा की प्रक्रिया के माध्यम से प्राणी के व्यवहार में विभिन्न प्रकार के ही परिवर्तन संभव हो पाते हैं। अब शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य क्या होते हैं? देखिए, अगर हम शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य की बात करें तो शिक्षा का उद्देश्य व्यक्ति की अंतर्निहित शक्तियों का स्वाभाविक विकास करते हुए उसका समाजीकरण करना है। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि शिक्षा का उद्देश्य कि व्यक्ति के अंदर जो शक्तियां हैं, ठीक है, ऐसा कहा गया है कि शिक्षा में हम ऊपर से कुछ नहीं सिखाते, जो है वो व्यक्ति के अंदर है, बस हम उसको बाहर लाने का प्रयास करते हैं। वही कहा गया कि अंतर्निहित शक्तियों का, जो उसके अंदर शक्तियां पहले से विद्यमान हैं, गॉड गिफ्टेड हैं, जीन्स के माध्यम से मिली हैं, शिक्षा के माध्यम से हम उनको बाहर लाने का प्रयास करते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य भी सामाजिक और शैक्षिक प्रगति के परिवेश में व्यक्ति का विकास करते हुए शिक्षा के लक्ष्यों को प्राप्त कराने में सहायता प्रदान करना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बालकों की और क्या है शिक्षा, शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य? शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य है बालकों की अभिवृद्धि और विकास का ज्ञान कराना। क्या उद्देश्य है? बालकों की अभिवृद्धि एवं विकास का ज्ञान कराना, ताकि बालकों का बालकों का विकास की जो अवस्थाएं हैं उनके अनुरूप उनमें शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक विकास किया जा सके। दूसरा है बालक की व्यक्तिगत भिन्नताओं का ज्ञान कराना, ठीक है, कि उसमें व्यक्तिगत भिन्नता किस तरीके से होती, कैसे हम सभी एक दूसरे से भिन्न हैं। विशिष्ट शैक्षिक समस्याओं के समाधान में सहायता करना, ओके। शिक्षा के उद्देश्यों, युक्तियों, व्यूहरचनाओं आदि के निर्धारण में भी सहायता करना, ये शिक्षा मनोविज्ञान के उद्देश्य हैं। बालक को अपने वातावरण में सामंजस्य स्थापित करने में सहायता प्रदान करना। जो बालक होता है वो कई बार अपने एटमॉस्फेयर में सामंजस्य एडजस्टमेंट नहीं कर पाता, उसके लिए हमें उसमें हेल्प करनी पड़ती है, जिससे बालक क्या करे, पूरी तरीके से एडजस्टमेंट कर पाए, ठीक है। कई बार परिस्थितियां उसके अनुकूल नहीं होती हैं, तब वो कैसे सामंजस्य स्थापित करे, इस तरीके से, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं और भी इसमें बहुत सारे उद्देश्य ऐड कर सकते हैं। अगर हम शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र की बात करें तो इसमें हमारा आता है, जैसे आधुनिक शिक्षा मनोवैज्ञानिकों के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान के प्रमुख क्षेत्र हैं। क्या क्या क्षेत्र हैं भाई इसमें देखिएगा। पहला है बालक के वंशानुक्रम और वातावरण का अध्ययन, ये शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब इसमें शिक्षा मनोविज्ञान बालक पर वंशानुक्रम और वातावरण का किस सीमा तक प्रभाव पड़ा है, इसकी जानकारी करके वो उसके विकारों को दूर कर सकता है। बालक क्या है, समझिए पॉइंट को। बालक क्या है? बालक या जो व्यक्ति है वो वंशानुक्रम और वातावरण का क्या होता है कि मिला जुला रूप होता है। क्योंकि भाई वंशानुक्रम का मतलब है जो गुण, जो जो भी गुण, जो भी क्वालिटीज़ उसको अपने पिताजी से, दादाजी से मिली हैं, ठीक है, वो उसके अंदर विद्यमान है, प्लस वो जिस प्रकार के एटमॉस्फेयर में रह रहा है, तो यहाँ से भी चीज़ें इसके अंदर आई हैं और यहाँ से भी चीज़ें आ रही हैं, तो ये इन दोनों का मिला-जुला रूप हो गया। बालक के निर्माण पर जब बालक की ग्रोथ होगी तो उस पर वंशानुक्रम और वातावरण दोनों का प्रभाव पड़ता है। वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मजात योग्यताओं से संबंधित होता है कि उसके पास कितनी बुद्धि है, क्योंकि अक्सर ये माना जाता है बुद्धिमान पेरेंट्स के बच्चे भी बुद्धिमान होते हैं। अगर पिताजी बहुत अच्छे इंजीनियर हैं, ठीक है, तो हो सकता है बालक के अंदर भी वो इंजीनियर वाली बुद्धि, वो यांत्रिक बुद्धि इसके अंदर भी आ जाए। यदि बाप के अंदर जो है कि भाषिक बुद्धि बहुत अच्छी है तो हो सकता है कि बालक के अंदर भी वो भाषिक बुद्धि बहुत अच्छी हो। तो इस तरीके से इस जन्मजात योग्यताओं से संबंधित होता है। इसमें बालक की वो समस्त शारीरिक, मानसिक या अन्य विशेषताएं आ जाती हैं जिन्हें वो अपने माता-पिता या अन्य पूर्वजों से प्राप्त करता है। कई बार ऐसा होता है कि जो बालक है अब अगर पिता अगर पिताजी या माताजी का कद छोटा है, ठीक है, तो बच्चे भी छोटे कद के हो जाते हैं। अगर पिताजी लंबे कद के हैं और माताजी छोटे कद की हैं तो हो सकता है बच्चे भी छोटे कद के हो जाएं, या अगर पिताजी छोटे कद के हैं तो हो सकता है बच्चे छोटे कद के हो जाएं। किसके गुण आ गए ये, मतलब पिताजी के भी आ सकते हैं, माताजी के भी आ सकते हैं, दादा दादी के आ सकते हैं, यहाँ तक कि नाना नानी का भी फर्क पड़ता है, ठीक है। तो इस तरीके से माता पिता या अन्य पूर्वजों से वो बालक गुण प्राप्त करता है। अच्छा, वंशानुक्रम के साथ ही बालक पर उसके एटमॉस्फेयर, वातावरण का भी प्रभाव पड़ता है कि किस प्रकार के एटमॉस्फेयर में वो रह रहा है। हो सकता है उसको अपने पेरेंट्स से गुण तो अच्छे मिले हैं, लेकिन एटमॉस्फेयर उसको ठीक नहीं मिला, ठीक है। बहुत भले घर का बच्चा है लेकिन चोर लोगों के साथ रहने लग गया तो जाहिर सी बात है वो चोरी सीख जाएगा, वो इसी फील्ड में जाना चाहेगा, है ना। तो ये फ़र्क पड़ता है। ओके, इतनी बात क्लियर हो गई, बहुत अच्छा हेडिंग है। आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट है कि बालक के शारीरिक और मानसिक विकास, यानी कि उसकी जो फिजिकल मेंटल डेवलपमेंट होता है उसका अध्ययन किया जाता है शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत। ओके, जैसा कि शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत भ्रूणावस्था से लेकर के जब बच्चा माँ के गर्भ में होता है वहाँ से लेकर मृत्यु पर्यंत तक, जब तक वो गर्भ से कब्र तक नहीं पहुँच जाता तब तक होने वाले मानव के विकास का अध्ययन शिक्षा मनोविज्ञान करता है। मानव जीवन के जन्म के उपरांत कई अवस्थाओं जैसे शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और प्रौढ़ावस्था में शारीरिक परिवर्तन भी होते हैं, मानसिक, सामाजिक, संवेदा संवेगात्मक आदि पक्षों में क्या-क्या चेंजेस होते हैं, क्या-क्या परिवर्तन होते हैं, और बालक की फिजिकल और मेंटल जो एक्टिविटीज़ हैं वो आपस में एक दूसरे को किस प्रकार प्रभावित करती हैं। इसके लिए जो है कि विभिन्न मानसिक क्रियाओं जैसे संवेदन, प्रत्यक्षीकरण, स्मृति, विचार, कल्पना, तर्क, चिंतन और निर्णय, इन सभी का इसमें अध्ययन किया जाता है। ठीक है, बाकी और डिटेल में बाद में समझा देंगे, अभी यहाँ पे जो हेडिंग्स है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको समझा रहा हूँ। बाल विकास के विभिन्न पक्षों का अध्ययन किया जाता है। देखिए, बालक की विभिन्न अवस्थाओं में विकास के कई आयाम आ जाते हैं। भाई अवस्थाओं जैसे शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, है ना, तो इस डेवलपमेंट में कई आयाम आ जाते हैं। बालक में होने वाले समस्त परिवर्तन जो होते हैं वो इन्हीं पक्षों से संबंधित होते हैं। बालक के विकास के प्रमुख पक्ष जैसे शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक, सामाजिक, नैतिक आदि का अध्ययन शिक्षा मनोविज्ञान के माध्यम से ही किया जाता है। ओके, इतनी बात क्लियर है, वेरी गुड।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है फोर्थ वन कहता है कि बालक की अभिरुचियों और अभिवृत्तियों का अध्ययन। अभिरुचि यानी कि उसके एप्टीट्यूड और एटीट्यूड का अध्ययन किया जाता है। बालक उसी विषय को पढ़ना अथवा सीखना चाहता है जिसमें उसकी रुचि होती है। इसी प्रकार कुछ विषयों के प्रति उसकी सकारात्मक अभिवृत्ति तो कुछ के प्रति नकारात्मक अभिवृत्ति होती है और इसका अध्ययन शिक्षा मनोविज्ञान करता है, है ना। अब भाई अगर जो विषय बालक को अच्छा लगेगा, जिसमें उसको इंटरेस्ट होगा, जाहिर सी बात है वो उसको सीखने के लिए तत्पर होगा, तैयार होगा, है ना। और जिसमें उसका इंटरेस्ट ही नहीं है, जिसके प्रति उसकी नकारात्मक अभिवृत्ति है, वो सीखना नहीं चाहेगा। आप मार मार के उसको सिखाओगे तब भी नहीं सीखेगा। ओके, तो ये चीज होती है। अब विषय वस्तु या कोई भी काम हो, उसके प्रति बालक की जैसी अभिवृत्ति होती है वो उसे उसी प्रकार ग्रहण करने को तत्पर होता है, उसी प्रकार वो उसको एक्सेप्ट भी करता है। तो इसलिए कहा गया है कि शिक्षा मनोविज्ञान में बालक की अभिरुचियों और अभिवृत्तियों का भी अध्ययन करके जो टीचर होता है वो बालक को सही डिसीजन लेने में हेल्प कर सकता है। तो ये हो गया अभिरुचि और अभिवृत्तियों का अध्ययन। आगे पॉइंट ये कहता है व्यक्तिगत भिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, अब जैसे पॉइंट ये है कि आ, हम में से प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे से भिन्न है। भाई संसार में कोई भी हो व्यक्ति एक दूसरे से पूर्ण तरीके से समान हो ही नहीं सकता, है ना। वो कितने भले जुड़वा हो, ट्विंस हो, वो भी दोनों से प्रॉपर दोनों एक दूसरे से मैच नहीं करते। कितनी भी शकल मिलती हो लेकिन उनके अंदर के गुणों में फर्क होगा, है ना। तो प्रत्येक व्यक्ति की योग्यता, स्वभाव, रुचि, संवेगात्मक स्थिति, समायोजन क्षमता और सीखने की गति आदि भिन्न भिन्न होती है। हर व्यक्ति की कुछ शारीरिक, सामाजिक और मानसिक गुणों में एक दूसरे से भिन्न होता ही है। और इस ये जो डिफरेंस होता है इसके पीछे रीजन उसकी वंशानुगत और अर्जित जो योग्यता है वो है, है ना। इसी का ये, ये जो अंतर होता है इसका कारण क्या है? व्यक्तिगत व्यक्ति की वंशानुगत और अर्जित योग्यता कितनी है। इसीलिए प्रत्येक व्यक्ति की योग्यता, स्वभाव, रुचि, संवेगात्मक स्थिति, समायोजन क्षमता और सीखने की गति भी भिन्न भिन्न होती है। और इसी व्यक्तिगत भिन्नता के कारण ही बालकों में कुछ प्र, कुछ प्रतिभाशाली, कुछ सामान्य तो फिर कुछ मंदबुद्धि के हो जाते हैं, है ना। तो शिक्षक को बालकों की व्यक्तिगत भिन्नताओं के आधार पर ही उन्हें आगे बढ़ने को प्रोत्साहित करना होता है। सबको एक समान नहीं कि तुम सारे के सारे जो है कि इंजीनियर ही बन जाओ। कैसे बन जाएंगे भाई, उनमें अंतर है। किसी को मैथ्स पसंद है, कोई एसएसटी पढ़ना चाहता है, कोई इंग्लिश में बहुत अच्छा है। तो इस तरीके से अलग अलग सबकी फील्ड होती है।
अगला पॉइंट यह है कि अधिगम प्रक्रियाओं का अध्ययन होता है, यानी कि स्टडी ऑफ लर्निंग प्रोसेस। शिक्षा मनोविज्ञान सीखने के नियमों, सिद्धांतों और विधियों का ज्ञान प्रदान करता है कि सीखने के नियम क्या हैं, सिद्धांत क्या हैं, कौन-कौन सी विधियों का कहाँ पे प्रयोग होगा, इनका ज्ञान प्रदान करता है, ताकि जो टीचर है वो सीखने की प्रकृति, सिद्धांत और विधियों के ज्ञान के साथ-साथ सीखने में आने वाली जो कठिनाइयाँ हैं, जो बाधाएं हैं, उनको समझे, उन्हें दूर करके अपने टीचिंग को इफेक्टिव बनाए। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे तो ये हो गए हमारे क्या थे, ये थे शिक्षा मनोविज्ञान का क्षेत्र, जिसको हमने थोड़ा डीप में समझाने का प्रयास किया है। अगला पॉइंट हमारा कहता है कि शिक्षक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान की क्या उपयोगिता, क्या रोल प्ले करती है एजुकेशन Psychology, किसके लिए, टीचर के लिए। देखिए, शिक्षा मनोविज्ञान प्रमुख रूप से बालक के अध्ययन और उसके सीखने सिखाने की प्रक्रिया से संबंधित होता है। ये वो विज्ञान है जो शिक्षा प्रक्रिया यानी कि बालक और शिक्षक के व्यवहार का अध्ययन करता है। अध्यापकों के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन कई दृष्टियों से उपयोगी है। शिक्षा मनोविज्ञान टीचर्स को शिक्षा संबंधी सम्यक दृष्टिकोण प्रदान करता है, सही दृष्टिकोण प्रदान करता है। अच्छे पॉइंट ऑफ व्यू से टीचर किस पॉइंट ऑफ व्यू से बच्चे को देखा जाए या किस तरीके से उसको देख रहा है, सही दृष्टिकोण प्रदान करता है। अध्यापक को शिक्षण विधियों और सामग्रियों के उचित चयन का ज्ञान शिक्षा मनोविज्ञान द्वारा होता है। बालक के लिए कौन सी शिक्षण विधि का प्रयोग करना है, किस सामग्री का प्रयोग करना है, क्योंकि एक ही टीचिंग मेथड आप सभी सब्जेक्ट्स को टीच करते टाइम यूज नहीं कर सकते। एक ही शिक्षण विधि सभी सब्जेक्ट्स में प्रयोग नहीं हो सकती। अलग-अलग सब्जेक्ट्स को पढ़ाने के लिए अलग-अलग शिक्षण विधियों की आवश्यकता होती है, अलग-अलग सामग्री की यूज होती है। जैसे आपको जियोग्राफी पढ़ानी है तो आपके पास मैप होना चाहिए, आपके पास ग्लोब होना चाहिए, ठीक है, और बाकी अगर कोई सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं तो आपके पास चार्ट पेपर भी होना चाहिए। तो कौन सा सब्जेक्ट है उसके लिए किस तरीके के एग्जाम्पल्स देने हैं, किस तरीके की शिक्षण विधि का प्रयोग करना है, क्या सामग्री प्रयोग करनी है, ये हमें शिक्षा मनोविज्ञान सिखाता है। कोई बालक अगर हम पढ़ा रहे हैं बेटा ए फॉर एप्पल, बच्चा एप्पल नहीं समझ पा रहा है, तो हम उसके लिए क्या करेंगे भाई, कुछ बच्चे समझ गए, कुछ नहीं समझ पा रहे हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसका एप्पल का क्या करेंगे, चित्र बना देंगे। ठीक है, एप्पल का चित्र कैसे बनता है, एप्पल का चित्र बना देंगे। यदि बच्चा जो है इस चित्र से भी नहीं समझ रहा है तो क्या करेंगे, तो फिर हम उसको भाई डायरेक्ट एप्पल बाजार से एप्पल लाएंगे, ला करके उसको दिखाएंगे। मनोविज्ञान यही कहता है, Psychology यही कहती है कि अगर एप्पल आप बच्चा नहीं समझ आ रहा है, चित्र से भी नहीं समझ रहा है, तो बाजार जाओ, एप्पल खरीद के लाओ, उस बच्चे को कहो खाए बच्चा, फिर उसे बताओ बेटा यही है एप्पल। ठीक है, शिक्षक बालक की क्रमिक अवस्थाओं में होने वाले विकास और विकासात्मक विशेषताओं का ज्ञान प्राप्त करके समुचित विकास न होने की स्थिति में उपचार दे सकता है कि कैसे इसका पूरा उपचार हो पाए। शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्तिगत भिन्नता के ज्ञान के द्वारा, क्योंकि हर व्यक्ति अलग-अलग होता है, हर बालक की योग्यता, क्षमता, रुचि में डिफरेंस होता है, और विशिष्ट बालकों का उचित शिक्षण व्यवस्था का भी ज्ञान कराना। विशिष्ट बालक जैसे एक जो प्रतिभाशाली बालक हो गया वो भी विशेष में आ गया, जो मंद बुद्धि है वो भी विशेष में आ गया, मेंट और जो डिसेबल्ड बच्चा है वो भी विशिष्ट में आ गया, जो डीफ एंड डम बच्चे होते हैं, अंधे होते हैं, बहरे होते हैं, वो भी विशेष में आते हैं। तो उनके लिए आप किस तरीके से आप उनको पढ़ाएंगे, इस उसके लिए क्या आप शिक्षण व्यवस्था करेंगे, ये भी हमें मनोविज्ञान बताता है। उपयुक्त शिक्षण विधियों को समझने और उनका चयन करने में सहायक होना। शिक्षा मनोविज्ञान के द्वारा बालक की प्रवृत्ति, स्वभाव, आवश्यकता की जानकारी भी मिलती है कि आखिर बच्चा चाहता क्या है। ये सब हमें कौन बताएगा? ये सब शिक्षा मनोविज्ञान बताएगा। ठीक है, नोट्स के लिए इस नंबर पे मैसेज करें। तो इस तरीके से हमने मनोविज्ञान समझा कि मनोविज्ञान क्या है। बहुत छोटा पॉइंट था। आप ये कहेंगे कि सर ये तो सीटेट में आता नहीं है, सीटेट में नहीं आता है, लेकिन आपको समझना चाहिए। अच्छा, अब इसके बाद फिर नेक्स्ट टॉपिक हमारा होगा बाल विकास। फिर हम आगे पढ़ाएंगे बाल विकास की अवस्थाएं, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था। फिर हम पढ़ाएंगे जीन पियाजे, लेवाइगोत्स्की, थॉर्नडाइक और कोहलर, कोहलबर्ग, इन सबको। ठीक है, तो ये पूरा एक प्लेलिस्ट पूरी आपको मिल जाएगी। अच्छा, थैंक यू सो मच. कैसी रही क्लास कमेंट करके जरूर बताइएगा।